गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है psilotum में बीजाणु द्वारा जनन। हमारे पिछले वीडियो में हमने देखा था psilotum में गेमी निर्माण द्वारा जनन। तो देखिए बीजाणु निर्माण में देखिए कि जब पौधा परिपक्व हो जाता है तो इसके कई वायवीय परोह है जननक्षम या फर्टाइल होकर त्रिपालीवत ट्राइलोब्ड बीजाणुधानियों को जन्म देते हैं। प्लांट मैच्योर होने के बाद में इसके जो वायवीय पर्व है वो फर्टाइल हो जाते हैं और वो त्रिपालीवत बीजाणुधानियों का जन्म देते हैं। अब अपन देखेंगे ये बीजाणुधानियाँ कहाँ बनती है। तो ये बीजाणुधानियाँ जो इसकी द्विपालीवत पर्णनुमा उपांग पाए जाते हैं उन उपांगों के अक्ष में विकसित होती है। पीछे हमने एक वीडियो देखा था जिसमें psilotum की एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी पढ़ी थी। उसमें देखा था हमने कि psilotum का जो वायवीय पर्व होता है उसके ऊपर वास्तविक पर्ण न पाए जा, जाकर पर्ण के समान उपांग पाए जाते हैं और उन उपांगों के अक्ष में त्रिपालीवत बीजाणुधानियाँ बनती है। उन बीजाणुधानियों को सिनेंजिया कहते हैं। यहाँ पे देखो एक डायग्राम दिखाती हूँ आपको। इसमें देखो जो येलो वाली स्ट्रक्चर है वो है इसकी, ये, ये वाली स्ट्रक्चर जो ग्रीन कलर की है वो इसका वायवीय पर्व है। इसमें जो येलो कलर की स्ट्रक्चर दिख रही है, ये देखिए येलो कलर की जो स्ट्रक्चर है वो इसकी बीजाणुधानियाँ है और ये बीजाणुधानियाँ इसकी पर्ण समान उपांगों के अक्ष में विकसित होती है। एक डायग्राम आप और देखिए जिसमें ग्रीन कलर का है, इसमें वायवीय पर्व है और वायवीय पर्व पर जो रेड कलर की स्ट्रक्चर है वो है इसकी बीजाणुधानियाँ और ये इसके है पर्ण समान उपांग। तो इन उपांगों के अक्ष में बीजाणुधानियों का निर्माण होता है। बीजाणुधानियाँ इस डायग्राम में आप देख सकते हैं जो पर्ण समान उपांग है वो द्विपालीवत होते हैं और बीजाणुधानियाँ जो होती है वो त्रिपालीवत होती है। इसके बाद में अपन देखते हैं बीजाणुधानी का परिवर्धन। तो यहाँ, यहाँ पे आप देखिए एक, अ, चित्रीय, अ, वो आरेख दिया हुआ है। तो psilotum में बीजाणुधानी का परिवर्धन यूस्पोरेंजिएट प्रकार का होता है। यूस्पोरेंजिएट प्रकार के परिवर्धन में प्रत्येक बीजाणुधानी के निर्माण में एक से अधिक प्रारंभिक कोशिकाएं भाग लेती है। पीछे एक वीडियोज़ में हमने दे-, देखा था कि टेरिडोफाइट्स में बीजाणुधानियों का परिवर्धन दो विधियों से होता है, यूस्पोरेंजिएट विधि और लेप्टोस्पोरेंजिएट विधि। तो देखो यूस्पोरेंजिएट विधि में प्रत्येक बीजाणुधानी का परिवर्धन एक से अधिक प्रारंभिक कोशिकाओं से होता है, जबकि लेप्टोस्पोरेंजिएट परिवर्धन में प्रत्येक बीजाणुधानी का परिवर्धन केवल एक प्रारंभिक कोशिका से होता है। तो psilotum में भी बीजाणुधानी का परिवर्धन यूस्पोरेंजिएट प्रकार का होता है, जिसमें एक से अधिक प्रारंभिक कोशिकाएं भाग लेती है। यहाँ आप आरेख में देखिए, सबसे पहले है बीजाणुधानी प्रारंभिक कोशिका, इस बीजाणुधानी प्रारंभिक कोशिका में परिणतिक विभाजन होता है, जिसके परिणाम स्वरूप बाहर की ओर प्राथमिक जैकेट प्रारंभिकाएँ बनती है और भीतर की ओर प्राथमिक प्रप्रसु कोशिकाएँ बनती है। बाहरी प्राथमिक जैकेट प्रारंभिकाओं में कई परिणतिक और अपनतिक विभाजन होते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप चार से पाँच कोशिकीय मोटा जैकेट या बीजाणुधानी की भित्ति बनती है। भीतरी प्राथमिक प्रप्रसु कोशिकाओं में बारंबार विभाजन से बीजाणु कोशिकाएँ या स्पोरोजिनस सेल्स बनती है। इन स्पोरोजिनस सेल्स में विभाजन से दो प्रकार की कोशिकाएँ बनती है, जिनमें से एक कोशिका एक प्रकार की कोशिकाएँ होती है बीजाणु मातृ कोशिकाएँ या स्पोर मदर सेल्स। इन स्पोर मदर सेल्स में अर्धसूत्री विभाजन होता है, जिसके परिणाम स्वरूप बीजाणु या स्पोर्स बनते हैं। चूँकि यहाँ पे देखिए बीजाणु मातृ कोशिकाओं में अर्धसूत्री विभाजन द्वारा बीजाणु बनते हैं, इसलिए बीजाणु अगुणित होते हैं। दूसरी प्रकार की जो कोशिकाएँ बनती है वो कुछ समय बाद में नष्ट हो जाती है और वो परिवर्तित हो रहे बीजाणुओं के लिए पोषण द्रव्य निर्माण का कार्य करती है। तो इस प्रकार से psilotum में यूस्पोरेंजिएट विधि द्वारा बीजाणुधानी का परिवर्धन होता है। आगे अपन देखेंगे बीजाणुधानी की संरचना, स्ट्रक्चर ऑफ स्पोरेंजियम। देखिए कुछ इस प्रकार की स्ट्रक्चर होती है बीजाणुधानी की। मैंने आपको बताया था कि psilotum में बीजाणुधानी जो है वो त्रिपालीवत या ट्राइलोब्ड होती है। तो इस डायग्राम में आप देख सकते हो तीन लोब्स है, एक, दो और तीन। यहाँ पे बीजाणुधानी ट्राइलोब्ड है और ये बीजाणुधानी की वॉल है और इस बीजाणुधानी के अंदर ये spores भरे, ये स्पोर, ये देखिए ये तो स्पोर सेक बाहर अंदर वाला जो चैम्बर है वो स्पोर सेक है इसका, जो इसमें दिखाया हुआ है, और स्पोर सेक के अंदर ये छोटे-छोटे बीजाणु भरे हुए हैं। तो बीजाणुधानी की स्ट्रक्चर में देखिए, psilotum की प्रत्येक परिपक्व बीजाणुधानी एक त्रिपालीवत संरचना होती है। यह दो से तीन एम एम चौड़ी व एक द्विशाखित पर्णिल उपांग से घिरी हुई रहती है। देखिए क्या होता है, बीजाणुधानी है वो खुद त्रिपालीवत होती है और इस बीजाणुधानी का निर्माण कहाँ होता है, वायवीय प्ररोह पर एक द्विपालीवत पर्णिल उपांग पाया जाता है, उस उपांग के अक्ष में बीजाणुधानी का निर्माण होता है। ये देखिए प्रत्येक पाली में एक बीजाणु कोष्ठ या स्पोर चैम्बर होता है। यहाँ पे देखिए स्पोर सेक है वो ही स्पोर चैम्बर होता है। तो इसमें बीजाणुधानी के अंदर की तरफ ये वाली संरचना है वो इसका स्पोर चैम्बर है। तो प्रत्येक पाली के अंदर एक स्पोर चैम्बर होता है।
बीजाणुधानी की भित्ति कई स्तरीय मोटी होती है, जैसे कि अपन ने अभी बीजाणुधानी के परिवर्धन में देखा था, बीजाणुधानी की भित्ति है वो चार से पाँच कोशिकीय मोटी होती है और बीजाणुधानी में टेपिटम अनुपस्थित होता है। बीजाणुधानी में उपस्थित सभी बीजाणु एक ही परिमाप या एक ही साइज के होते हैं। बीजाणुधानी में जितने भी बीजाणु बनते हैं उन सभी बीजाणुओं की साइज या परिमाप एक ही होता है, इसलिए psilotum समबीजाण्विक या होमोस्पोरस होता है। अब यदि बात करें अपन बीजाणुधानी के स्फुटन की, तो बीजाणुधानी का स्फुटन लंबवत फटान द्वारा होता है, यानी लॉन्गिट्यूडनल स्प्लिटिंग के द्वारा बीजाणुधानी का स्फुटन होता है, जिससे बीजाणु मुक्त हो जाते हैं। एक बार अपन फिर से रिपीट कर लेते हैं बीजाणुधानी की स्ट्रक्चर को। तो psilotum में प्रत्येक बीजाणुधानी है वो एक त्रिपालीवत या ट्राइलोब्ड स्ट्रक्चर होती है और यह दो से तीन एम एम चौड़ी व एक द्विशाखित पर्णिल उपांग से घिरी हुई रहती है। यहाँ पे एक डायग्राम आपको दूसरा दिखाती हूँ। देखिए ये जो बी वाला डायग्राम है इसमें देखिए प्रत्येक बीजाणुधानी है वो द्विपालित है, जिसमें अपने को जैसे रेड वाला ये डायग्राम देखे तो अपने को सॉरी त्रिपालित है बीजाणुधानी। तो बीजाणुधानी की दो पालियाँ अपने को सामने से दिख रही है, एक पाली इसके पीछे की तरफ है। तो बीजाणुधानी खुद त्रिपालित होती है और ये कहाँ पाई जाती है या किससे घिरी रहती है, इसका psilotum का जो द्विपालित पर्ण समान उपांग है उससे घिरी हुई रहती है। प्रत्येक पाली में एक बीजाणु कोष्ठ होता है, स्पोर चैम्बर होता है। ये देखिए प्रत्येक पाली में एक स्पोर शेक है, वही इसको स्पोर चैम्बर होता है। और बीजाणुधानी की भित्ति कई स्तरीय मोटी होती है, जैसा कि मैंने आपको बताया है कि बीजाणुधानी की भित्ति चार से पाँच स्तरीय मोटी होती है और बीजाणुधानी में टेपिटम नहीं पाई जाती है। बीजाणुधानी में उपस्थित सभी बीजाणु एक ही साइज के होते हैं, इसलिए psilotum जो है वो समबीजाण्विक होता है। हमारे पिछले वीडियोज़ में हमने देखा था कि बीजाणुओं के आकार आकृति के आधार पर टेरिडोफाइट्स दो प्रकार के होते हैं, समबीजाण्विक और विषम बीजाण्विक। समबीजाण्विक टेरिडोफाइट्स में बनने वाले सभी बीजाणु एक ही साइज के होते हैं और विषम बीजाण्विक टेरिडोफाइट्स में बनने वाले बीजाणु दो साइज के होते हैं। तो यहाँ पे psilotum भी एक समबीजाण्विक टेरिडोफाइट्स है, इसकी बीजाणुधानी में जितने भी बीजाणु बनते हैं उन सब की साइज सेम होती है। Thank you.